ये पैर आया हुआ है स्प्रेन का, इस पैर में मोच आ गई है, तो मोच को कैसे ठीक करते हैं, स्प्रेन जो होता है स्ट्रेन, उसमें क्या होता है वो मैं आपको बताता हूँ। तो इनसे ही मैं पूछता हूँ इनको क्या हुआ है। तो ये आप गिरे थे, क्या हुआ था?
हाँ अभी अभी गिरे हैं थोड़ी देर पहले।
अभी अभी गिरे हो?
हाँ।
तो अभी अभी गिरे हो, तो अभी गिरे हैं, तो अभी जो पैर में ज़्यादा सूजन नहीं आई है, तो दर्द हो रहा है बता रहे हैं।
हाँ अभी अभी गिरे हैं बिल्कुल। बहुत तेज दर्द हो रहा है।
और जो है जब पैर सूज जाएगा, ये जो है यहाँ पर जो है ज़्यादा दिक्कत होने लगती है और इसके जो है टीयर हो जाते हैं, तो इसके ग्रेड के होते हैं one grade, second grade, third grade. तो थर्ड थर्ड ग्रेड में टीयर जो है फुल कंप्लीट जो टीयर हो जाता है, और सेकंड में जो है इनकम्प्लीट। जो फर्स्ट में तो जो ऐसी नॉर्मल होती है। तो आपको जो है ये टीयर जो होता है, तो इसमें लेटरल लिगामेंट जो है, जो पैर बैंड होता है अचानक में जब हम दौड़ रहे होते हैं या कुछ, तो दौड़ते हुए आना, हाँ, तो ये बता रहा है मैं दौड़ रहा था, तो ये दौड़ते हुए इनका पैर जो इस तरीके से मुड़ गया था, तो अब मोड़ नहीं मिल रहा है इन्हें, बहुत दर्द बता रहे हैं।
हाँ ऐसे हो गया। मुड़ गया था ऐसे।
तो इसमें क्या करना चाहिए वो मैं आपको बताता हूँ। तो जब मोच आती है पैर में तो उसमें क्या करना चाहिए मैं आपको बताऊँ। सबसे पहले उस पर जो है बर्फ़ की सिकाई करनी चाहिए, ठीक है। बर्फ़ की सिकाई तो बहुत ज़्यादा कारगर है, क्योंकि तुरंत तुरंत बर्फ़ की सिकाई क्यों करी जाती है, जब तुरंत कोई हालांकि चोट लगी हो तुरंत ही, तो उस पर बर्फ़ की सिकाई करने से ब्लड सर्कुलेशन ठीक हो जाता है, यानी कि वहाँ पर जो है मसल जो नसों में जो खून होता है बहाव तेज़ हो जाता है, इसलिए सूजन आ जाती है। तो सूजन को घटाने के लिए बर्फ़ की सिकाई करनी चाहिए। कुछ लोग गरम गरम सिकाई कर लेते हैं, लेकिन तुरंत में जो आपको ये देनी है आपको बर्फ़ की सिकाई, ये बहुत कारगर होती है। दूसरी चीज़, आप हल्दी भी बांध सकते हो, ठीक है, ठीक, हल्दी बांध लेना और इस पर जो हल्दी को लगा के ये दर्द को निचोड़ लेती है ये एक रात में, ठीक है।
ठीक।
और इस पर जो है गर्म पट्टी आपको बांधनी पड़ेगी, जो मैं आपको बताऊंगा अभी।
ठीक।
तो ये गर्म पट्टी जो आपको इस पैर पे बांधनी है, तो अभी दिक्कत जो कुछ ज़्यादा बता रहे हैं, और अगर दिक्कत कभी ज़्यादा ही हो जाती है तो कभी-कभी पैर में कोई फ्रैक्चर भी हो सकता है, लेकिन उससे पहले कि आप इसकी जो है, हम physiotherapist जो हम इसकी जो है पहचान कर लेते हैं कि हाँ ये जो मोची आई है या फिर कोई दिक्कत हुई है, उसके बाद एक्सरे में भी पता लग सकता है।
दर्द बहुत हो रहा है।
दर्द हो रहा है ना बहुत, तो अभी ये बता रहे हैं दर्द हो रहा है ज़्यादा ही, मैं पकड़ने से तो पकड़ूँ नहीं, लेकिन इस पे जो है ज़्यादा यही सही रहेगा कि अगर इमरजेंसी ट्रीटमेंट में आपको बर्फ़ की सिकाई करनी चाहिए।
हाँ।
उसके बाद आपको गर्म पट्टी बांध लेनी चाहिए, जिससे आपको जो पैर का मूवमेंट नहीं होगा, और एक पिलो आपको लगा लेनी चाहिए आगे पैर पे, ठीक है। आगे पैर पे पिलो लगा कर सोना है, और आपको जो है पिलो लगा के सोना, पैर को थोड़ा ऊंचा रखना है छः सात इंच अपने शरीर से, ठीक है। तो दर्द थोड़ा कम होगा रात में, और अब कल नेक्स्ट डे को आके मेरे को बताना है, ठीक है।
ठीक।
तो ये जो पैर में बहुत ज़्यादा मोच आ गई है इनके, तो ये दिक्कत अब जो इनकी ठीक हो सकती है, और घबराने वाली कोई बात नहीं है। इमरजेंसी में आप बर्फ़ की सिकाई करें अगर पैर में अगर कोई भी खिंचाव या कोई मोच आई है तो, क्योंकि होता क्या है इसमें हमारी जो है मसल्स होती हैं और जो लिगामेंट्स होते हैं, टेंडन होते हैं, ये सब जो हमारे खिंचाव हो जाते हैं, इसके कारण जो हमको ये दिक्कत हो जाती है। तो चलो दोस्तों, मेरी और सारी वीडियो उनको आप देख लीजिएगा। मैंने स्प्रेन के बारे में आपको बता दिया, स्प्रेन और स्ट्रेन, कि इसमें जो खिंचाव हो जाता है इसके वजह से दर्द होता है, ठीक है।
तो आप ही आज इतना कीजिए प्रोसेस, तभी आप जो ठीक हो जाओ।
ठीक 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 है सर।
ठीक ठीक ठीक। तो चलो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।